अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे Potato smiley. इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम आलू। इसको मैंने उबाल कर एक घंटा पहले फ्रिज में रख दिया था। इसे हमने छीन लिया है। अब इसे हम ग्रेट कर लेंगे ग्रेटर से। यहाँ पे मैंने ग्रेट कर लिया है। इसे पहले अच्छे से मैश कर लेंगे। एक टीस्पून नमक डालेंगे, कॉर्नफ्लावर डालेंगे। यहाँ पे मैंने पाँच टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने मिक्स कर लिया है। ये बिल्कुल आटे के डो जैसा हो गया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक प्लास्टिक। इसको पहले हम ग्रीस कर लेंगे। अब जो आलू का डो है, इसको हम इस पर रख के हाथों से फैला देंगे थोड़ा और इसे बेलन से बेल देंगे। बेलन को भी पहले ग्रीस कर लें ताकि चिपके नहीं। अब इसे हम काटेंगे। तो अगर आपके पास कुकी कटर है गोल शेप में तो उससे काट लो, नहीं है तो किसी ग्लास से या बॉटल के ढक्कन से इससे हम शेप देंगे। ये निकाल देंगे। अब एक पेन लेंगे। पेन से सबसे पहले इसकी आंख बनाएंगे। आप पेन का ढक्कन भी ले सकते हो। इसका मुंह बनाने के लिए एक चम्मच लेंगे। यह हमारा स्माइली पोटैटो बन गया। इसी तरह पूरा बना लेंगे। पहले आंख बनाएंगे, उसके बाद उसका मुंह बनाएंगे।
कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। इसी तरह पूरे बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने सारे बना लिए हैं। अब इसे हम डीप फ्राई करेंगे। यहाँ पे तेल गरम हो गया है। अब इसके अंदर हम एक एक करके डाल देंगे। एक मिनट बिल्कुल इसे टच नहीं करेंगे। एक मिनट हो गया है। जब ये हो जाता है तो अपने आप ऊपर आ जाता है। अब इसे हम पलट देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम है। यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गया है। मैंने इसको उलट पुलट के पका लिया है। भी काफ़ी क्रिस्पी हो गया है। और कलर भी कितना अच्छा आया इसके ऊपर। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। बाकी जो बचा है उसे भी हम डाल देंगे। इसे भी वैसे ही फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ये भी हो गया है। अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे सारे हंसते हुए चेहरे बन के तैयार हो गए हैं। ये बहुत yummy बना है और बहुत ही क्रिस्पी बना है। आप देख सकते हो कितना क्रिस्पी है ये। इसको मैंने छान कर जाली पे निकाल दिया था। जाली पे निकालने से जो एक्स्ट्रा ऑयल रहता है वो नीचे निकल जाता है और ये हमारा क्रिस्पी बना रहता है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप इसे ज़रूर बनाएं। ये बच्चों को तो बहुत पसंद आता है, बड़ों को भी पसंद आता है। दुआ में याद रखें। इंशाअल्लाह फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ।